दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गो चैट एप्लीकेशन की कुछ सेटिंग्स के बारे में, जो मैं आपको बताऊंगा। और अगर आप गो चैट एप्लीकेशन को यूज करते हैं तो आपको ये सेटिंग्स पता होना ज़रूरी है। Go Chat Messenger app है जिसके थ्रू आप किसी से भी वीडियो कॉल, ऑडियो कॉल या फिर मैसेज पे आप बात करना चाहते हैं तो आप किसी से भी बात कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन को जब आप यूज करते हैं तो आपको किसी भी थर्ड एप्लीकेशन को यूज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क स्लो है तो तब भी ये एप्लीकेशन काम करती है, प्रॉपर इस एप्लीकेशन से बात हो जाती है। तो फ्रेंड्स, इस एप्लीकेशन को कैसे आपने यूज करना है तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे जाके विजिट कर सकते हैं और देख सकते हैं इस एप्लीकेशन को कैसे आपने यूज करना है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज करते हैं तो आपको इस एप्लीकेशन की कुछ सेटिंग्स के बारे में भी पता होना जरूरी है। तो वीडियो को शुरू करते हैं और जान लेते हैं गो Chat App पर कौन कौन सी सेटिंग्स होती है जो हमें करनी होती है और जिन सेटिंग्स के बारे में हमें पता होना जरूरी है। तो वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स सब कुछ अच्छे
अच्छे से जानने के लिए हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। तो यहाँ से हम जाएंगे Go Chat App पर। Go Chat App हमारे पास ये है, हमने इसको ऑलरेडी डाउनलोड किया हुआ है यहाँ पे। तो आप प्ले स्टोर पे जाके इसको आप डाउनलोड इजीली कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इस पर क्लिक करेंगे और जैसे आप इस एप्लीकेशन पे आप क्लिक करते हैं, जो भी इसका इंटरफेस आपके सामने आ जाता है। तो यहाँ पे हमारे सामने ये एप्लीकेशन आ चुकी है। तो हमारे सामने यहाँ पे नीचे चार ऑप्शन मिले हुए, मैसेज का, कॉल का और यहाँ पे गो का। यहाँ पे आपने कुछ नहीं करना है, ये भी इसके बारे में एप्लीकेशन के कुछ डिस्कवर्स यहाँ पे दिए हुए हैं। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे थ्री डॉट्स ये मिले हुए, इस पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे आपके जो भी एप्लीकेशन के प्रोफाइल है, जो भी एप्लीकेशन का जो भी अकाउंट है वो यहाँ पे आ जाएगा। तो सबसे पहले हमने इसमें यहाँ पे कोई भी प्रोफाइल सेट नहीं की हुई है। तो अगर आप यहाँ पे प्रोफाइल को सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप देख रहे हैं आपको आइकन मिला हुआ है पेन का, यहाँ पे पेंसिल का। तो इस पे आपने क्लिक करना है और यहाँ से गैलरी से आप फोटो सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर कैमरे से आप अपना फोटो ले सकते हैं। तो आप यहाँ पे अपना फोटो सिलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिला हुआ है सेटिंग्स का, तो इस ऑप्शन पे हम जाएंगे। यहाँ पे हमें तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। अकाउंट, अकाउंट के अगर ऑप्शन पे हम जाते हैं, यहाँ पे फिर से हमें तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, प्राइवेसी, स्विच नंबर और यहाँ पे डिलीट माई अकाउंट। तो इसके बाद अगर यहाँ पे आपने प्राइवेसी के ऑप्शन पे जाना है, यहाँ पे आपके सामने ये ऑप्शन आ जाते हैं लास्ट सीन और ब्लॉक। तो यहाँ पे लास्ट सीन का मतलब है अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपके सामने तीन ऑप्शन आ जाते हैं, एवरीवन, माई कॉन्टैक्ट और यहाँ पे नोबडी। अगर आप चाहते हैं कि मेरा जो भी लास्ट सीन है मैं कब इस एप्लीकेशन पे ऑनलाइन आया हूँ, तो आप नोबडी के ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पे इसको सिलेक्ट कर ले, तो जो भी आपका लास्ट सीन है उसको कोई नहीं देख पाएगा। अगर आप चाहते हैं यहाँ पे जो भी मेरे पास कॉन्टैक्ट नंबर है वही देखे, तो इस पर आप क्लिक कर दीजिए, वही देखेंगे। यहाँ पे आपको ब्लॉक्ड का ऑप्शन मिल जाता है, जो भी आपने कॉन्टैक्ट इसमें ब्लॉक किए हुए वो आपके सामने यहाँ पे शो हो जाएंगे। अभी हमने यहाँ पे कोई भी ब्लॉक नहीं किया हुआ है। इसके बाद हम यहाँ पे पीछे जाएंगे, हमारे सामने ऑप्शन आ जाता है स्विच नंबर। इस पर अगर हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो भी हमारा नंबर है यहाँ पे उसको स्विच कर सकते हैं। मतलब अगर हम यहाँ पे दूसरा नंबर डालना चाहते हैं इसमें, यहाँ पे इसने दिया हुआ है एंटर your number और यहाँ पे एंटर your number.
एंटर your phone number, जो भी आपका फ़ोन नंबर अभी है इसमें, और यहाँ पे enter your new phone number, जो भी आप इसमें यहाँ पे चेंज करना चाहते हैं। तो यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, जो भी आपका नंबर है यहाँ पे चेंज हो जाएगा। ये आपको यहाँ पे नेक्स्ट का ऑप्शन मिला हुआ है, तो इस पर आप क्लिक करके नेक्स्ट कर देंगे, जो भी आपका नंबर है वो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हमारे सामने एक और ऑप्शन आ जाता है, यहाँ पे आप देख रहे हैं डिलीट माई अकाउंट. अगर आप अपने अकाउंट को इसको डिलीट करना चाहते हैं, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपना नंबर डालेंगे और यहाँ पे डिलीट माई अकाउंट के ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे, तो जो भी हमारा ये अकाउंट है वो डिलीट हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे हम पीछे जाते हैं अगर, तो हमें यहाँ पे चैट का ऑप्शन मिल जाता है, चैट्स। इस पे चैट्स के ऑप्शन पे हम क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे देख रहे हैं आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। आप यहाँ पे देख रहे हैं चैट वॉलपेपर। अगर आप किसी से भी मैसेज पे बात करते हैं और जो भी आपका यहाँ पे चैट का जो पेज होता है, जैसे मैं यहाँ पे अभी आपको दिखाता हूँ, अगर मैं यहाँ पे अभी किसी से बात करता हूँ, वो दैट मैं किसी को मैसेज करता हूँ, यहाँ पे हम प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम अपने नंबर को सिलेक्ट करेंगे। तो जैसे मैं यहाँ पे इस नंबर पे क्लिक करता हूँ, मेरा जो फ्रेंड है इसको मैं यहाँ पे अगर मैसेज करता हूँ, यहाँ पे मैं इसको हाई करता हूँ, तो जो भी ये पेज है ना, इसको अगर यहाँ पे आप वॉलपेपर लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पे वॉलपेपर लगा सकते हैं। कैसे, वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिला हुआ है चैट वॉलपेपर का, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे फोटोज, सॉलिड कलर, और यहाँ पे आप देख रहे हैं वॉलपेपर लाइब्रेरी। आप वॉलपेपर लाइब्रेरी से कोई भी यहाँ से वॉलपेपर ले सकते हैं। वॉलपेपर लेने के बाद आप इसको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा सेट एज वॉलपेपर। वॉलपेपर के ऑप्शन पे आप क्लिक कर देंगे, आपका जो भी वॉलपेपर है यहाँ पे सेट हो जाएगा। यहाँ पे आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, आपने परमिशन दे देनी है। तो अब देखते हैं ये वॉलपेपर हमारे यहाँ पे सेट हुआ या नहीं। तो आप देख रहे हैं जो भी मैंने यहाँ पे वॉलपेपर सेट किया है वो यहाँ पे सेट हो चुका है। इस तरह से यहाँ पे आप अपना फ़ोटो भी सेट कर सकते हैं अगर आप अपना फ़ोटो यहाँ पे आप लगाना चाहते हैं। तो इसके बाद हमारे सामने यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है नोटिफिकेशन का। आपके सामने नोटिफिकेशन का ये ऑप्शन आ जाता है, इस पर आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे कई और ऑप्शन आपके सामने आ जाते हैं। आप यहाँ पे देख रहे हैं बहुत सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाते हैं ये वाले। अगर आप यहाँ पे कोई भी नोटिफिकेशन को ऑफ करना चाहते हैं तो यहाँ पे इसको आप ऑफ कर सकते हैं, जिससे आप चाहते हैं जो भी आपके पास मैसेज आते हैं अगर उसका जो भी नोटिफिकेशन है उसको आप बंद करना चाहते हैं तो आप इसको यहाँ पे ऑफ कर सकते हैं। इसको ऑफ जैसे करेंगे आपके जो भी नोटिफिकेशन है इस एप्लीकेशन पे वो सारे बंद हो जाएंगे, आपके नोटिफिकेशन है वो नहीं आएंगे और आपको शो नहीं होंगे वो नोटिफिकेशन। तो इस तरह से इसको आप यहाँ पे ऑफ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स Go Chat एप्लीकेशन पे ये कुछ सेटिंग्स है जो मैंने यहाँ पे आपको बताने की कोशिश की है। तो सो I hope जो भी Go Chat एप्लीकेशन की ये सेटिंग्स है आप इनके बारे में जान गए होंगे। वीडियो चलो तो लोगों को लाइक करना, कमेंट्स करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना, जिससे फ्रेंड्स हमारे आने वाले भी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। तो फ्रेंड्स आज के लिए मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।